राजधानी भोपाल में विधान सभा भवन में ध्वजा रोहन हुआ और विधान सभा के प्रमुख सच्यू अवधेश प्रताप सिंग ने ध्वजा रोहन किया समारोह में विधान सभा के अधिकारी और कमशारी मौझूद रहे अवधेश प्रताप ने गर्तंत्र दिवस की शुब कामनाई देते हुए कहा कि हमारे लिए गर्व का दिन है सम्मिधान निर्माता बाबा साहिब आमबेटकर का जनम भी इसी प्रदेश की भूमी में हुआ था सबसे बड़ा समिधान है और हमारे जो समिधान निर्माता थे उसके समिधान सबसे के समिधान सबसे कम 18-20 सदस उसमें थे जिसमें हमारे पृत्षम्मुक्त मंत्री से लेके और सागर के डाक्टर हरी सिंग गौर और जवलपूर के कई सदस्थे जनका महत्पूर योगदान सम्मिधान निर्मान में रहा है तो मतप्रेश के लिए विशेस गौरव का विशा है, पूरी देश के लिए गौरव का विशा है और इसी सम्मिधान के आधार पर जो आज लागू हुआ था 26 जनवरी को हमारा देश लोकतंत्र में बहुत मजबूत हुआ है हमारे सभी जितने भी सासन प्रणाली के अंग हैं चाहे विधाई का हो, कारिपाल का हो और न्याइपाल का हो सभी के अधिकार और दायत और कर्तब उस समिधान में दिये गए हैं